अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कष्ट होगा आपको? वही कश्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लाल्ची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू उनकी विद्वाओं की चीखिया और उनके बच्चों के दिए बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सारहुदों के जो युद्ध होता है वो सिर्फ सरकार का होता है कि उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक्ट जब मात्मा गांदी जी ने कहा था अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में तो उनके बनाए हुए हर उत्पादन का वहिशकार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद में हिस्सा ले क्योंकि लदाख हिस्सा नहीं लेना चाहिए कि जो चाइनीज जितनी भी गोड्स हैं जितने भी उनके प्राड़क्ट्स हैं जिन भी कंपनीज में उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है उनसे उनको रिटर्न आते हैं रेविन्यू आते हैं और्गिनाइजेशन उन सब का वहिशकार करें ता तो हमें पतिग्या लेते हैं कि हम आत्म निर्भर बनेंगे और चाइनीज गुड्स को बिलकुल बॉयकॉट करेंगे और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे जैहिंद